ओम शान्ती हम सुन रहे हैं अमरत बेले का महत्व और सिख्छाएं जिसमें आज के विडियों में जानेंगे अमरत बेले पिछले दिन का प्रभाव और स्वयम की चेकिंग अमरत बेले पिछले दिन का प्रभाव और स्वयम की चेकिंग रात्री को देर तक जागरन करना प्रविर्ति बाले भी मजे में रहते हैं न मूझने बाले हो या मजे में रहने बाले हो ब्रामर जीवन के हर सेकिन में तन मन दन जन का मजा ही मजा है आराम से सोते हो आराम से खाते हो आराम से रहना, खाना, सोना और पढ़ना और कुछ चाहिए क्या पढ़ना भी ठीक है या अमरतवेले सो जाते हो ऐसे कई बच्चे करते हैं सारी रात जाग रहे थे सुबह को नीद आ गई या एक सेवा करेंगे तो अमरतवेले को छोड़ देंगे तो मज़ा क्या हुआ, एक्स्ट्रा जमा तो हुआ नहीं एक तरफ सेवा की, दूसरे तरफ अमरतवेला मिस किया तो क्या हुआ, लेकिन नेमी नात मुआफिक ऐसे जुटका खाते नहीं बैठना बहर टीवी बहुत अच्छी होती है, जैसे योग के आसन करते हैं अनेक प्रकार के पोस बदलते रहते हैं तो यहां भी ऐसे हो जाते हैं, सोचते हैं, सहे योग है न इसलिए आराम से बैठो कईयों की तो ट्यून भी बाप दादा के पास सुनने में आती है बाप दादा के पास बहभी कैसे थे तो अब डवल अंडर लाइन करेंगे न फिर बाप दादा सुनाएंगे की रिजल्ट में कितना अंतर पड़ा काम करने का समय निश्चित होना चाहिए कई समझते हैं रात को जाकर काम करते तो अच्छा काम होता लेकिन बुद्धी तक जाती है और अमरत वेला सकती साली ना होने के कारण जो कारिये दो गुणा होना चाहिए वह एक गुणा होता है इसलिए टाइम की लिमिट होनी चाहिए फिर सबेरे उठकर फ्रेज बुद्धी से पढ़ाई पढ़नी है काम करने की लिमिट होनी चाहिए ऐसे तो बाप दादा बच्चों का उमहंग देख खुश भी होते है लेकिन फिर भी हद तो देनी पड़ती है न सदा बुद्धी फ्रेज रहे और फ्रेज बुद्धी से जो काम होगा बहा एक गंटे में दो गंटे का काम कर सकते हो जो सेवा याद में उन्नती में थोड़ा रुकावट करने के निमित होती है तो ऐसी सेवा के समय को कम करना चाहिए जैसे रात्री को जाकते हो बारा बा एक बजा देते हो तो अमरत वेला फ्रेज नहीं होगा बैठते भी हो तो नियम प्रमान और अमरत वेला सकती साली नहीं तो सारे दिन की याद और सेवा में अंतर पड़ जाता है मानो सेवा के प्लान बनाने में बस सेवा को प्रेक्टिकल में लाने में समय भी लगता है तो रात के समय को कट करके बारा के बदले ग्यारा बजे सो जाओ वही एक गंटा जो कम किया और सरीर को रेष्ट दी तो अम्रित वेला अच्छा रहेगा गुद्धी भी फ्रेश रहेगी नहीं तो दिल खाती है कि सेवा तो कर रहे हैं लेकिन याद कर चाठ जितना होना चाहिए उतना नहीं है सोने से पहले बाप दादा को सारे दिन का पोता मिल ना देने से नुकसान याद रखना अगर किसी के पृति भी सुपन मात्र भी लगाओ है स्वार्थ हो तो सुपन में भी समाप्त कर देना कई कहते हैं कि हम कर्म में नहीं आते लेकिन सुपन आते हैं लेकिन अगर कोई बेर्थवा बिकारी सुपन लगाओ का सुपन आता है तो अबस सोने के पहले आप अलवेले पन में सोए कई कहते हैं कि सारे दिन में मेरा कोई संकल्प तो चला ही नहीं कुछ हुआ ही नहीं फिर भी सुपना गया तो चेक करो सोने समय बाप दादा को सारे दिन का पोता मिल दे कर खाली बुद्धी हो करके नींद की ऐसे नहीं कि ठके हुए आये और विस्तर पर गए और सो गए यह अलवेलापन है चाहे बिकर्म नहीं किया और संकल्प भी नहीं किया लेकिन यह अलवेलेपन की सजा है क्योंकि बाप का फर्मान है कि सोते समय सदा, अपनी बुद्धी को किलियर करो, चाहे अच्छा चाहे बुरा, सब बाप के हवाले करो, और अपनी बुद्धी को खाली करो, दे दिया बाप को और बाप के साथ सो जाओ, अकेले नहीं, अकेले सोते होना तभी सोपनाते हैं, अगर बाप के साथ सो, तो कभी ऐसे सोपन भी नहीं आ सकते, लेकिन फर्मान को नहीं मानते हो तो फर्मान के बदले अर्मान मिलता है, सुबह को उठकर के दिल में अर्मान होता है ना कि मेरी पवित्रता सौपन में खतम हो गई, ये कितना अर्मान है, कारण है अलवेला पन, तो अलवेले नहीं बनो, जैसे आया बैसे यहां वहां की बाते करते करते सो नहीं जाओ। समाचार तो बहुत होते हैं और दिल्चस्प समाचार तो बेर्थ ही होते हैं। कई कहते हैं और तो टाइम मिलता ही नहीं। जब साथ में एक कमरे में जाते हैं तो लेलनेन करते हैं। लेकिन कभी भी बेर्थवातों का वर्णन करते करते सोना नहीं ये अलबेलापन है ये फर्मान का उलंगन करना है अगर और टाइम नहीं है और जरूरी बात है तो सोने वाले कमरे में नहीं लेकिन कमरे के बाहर दो सेकिंड में एक दो को सुनाओ सोते सोते नहीं सुनाओ एसे नहीं सिर्फ सेंटर का आपके घरों का भी टीवी में आता है तो जब आदी अर्थार्थ अम्रित वेला और अंत अर्था सोने का समय अच्छा होगा तो मद्ध सोता ही ठीक होगा समझा और बाते करते करते कई तो बारह सारे बारह भी बजा देते हैं मस्त होते हैं उनको टाइम का पता ही नहीं और फिर अम्रित वेले उठकर बैठते हैं तो आदा समय निंद्रा लोक में और आदा समय योग में क्योंकि जो अलवेले होकर सोए तो अम्रित वेला भी तो अलवेला होगा न ऐसे नहीं समय ना कि हमको तो कोई देखता ही नहीं है बाप दादा देखता है यह निंद्रा भी बहुत सांती बसुख देती है इसलिए मिक्स हो जाता है गर पूछेंगे तो कहेंगे नहीं मैं ब नीन करो टाइम पर तो निंद्रा भी आराम देने वाली है फ्रेश तो करती है ना तो नीन से फ्रेश होकर उठते हैं ना तो कहते हैं आज योग में बहुत फ्रेश हो गए जैसे ब्यापार करते हैं उसका उसी समय ही साब किताब चुक्तू कर लेते हैं तो निश्चिंत रहते हैं अगर अधूरा रहा हुआ हो तो ना चाहते हुए भी बुद्धी उस तरफ चली जाती है ऐसे ही आप भी रोज रात को जो कुछ किया बहा बाप के सामने रख स्वयम को हलका नहीं बनाते हो अच्छा किया तो बाप स्वयम ही आटोमेटिकली एक कर लाग गोना जमा कर देगा और बेर्थ किया तो सुना सुना कर अपना बोज उतार देने से आगे के लिए बेर्थ का खाता जमा होने से बाप बचा लेंगे बिकर्म किया तो रहम दिल बाप सच्चाई और सफाई के आधर पर आदा डंद माप कर देगा और आगे के लिए रास्त किलियर कर देगा सोने से पहले सारे दिन के समचार की लेंदेन चाहे कंबाइन रूप में करो चाहे बाप के रूप में करो एक दिन का समाचार दो और दूसरे दिन का स्रेष्ट संकल्प और कर्म करन की प्रेंटना लो सब समाचार की लेन देन करना अर्थात हलके बन जाना जैसे रात को हलकी डेस में सोते हैं न ऐसे बुद्धी को हलका करना अर्थात हलकी डेस पहनना है ऐसे तैयार हो, साथ में सो जाओ, अकेले नहीं सो अकेले होंगे तो माया चांस लेगी, इसलिए सदा बाप के साथ रहो अकेले रहने से डर भी लगता है, साथ में सोने से निर्वे भी हो जाएंगे आप निर्वे रहेंगे और माया डर जाएगी जैसे अंत में आत्माय जो संसकार ले जाती हैं वही मर्ज होते हैं फिर वही संसकार ये मर्ज होते हैं इस रीती से यहाबी दिन को जब समाप्त करते हो, तो संसकार नियारे और प्यारे पन के हो गए ना, इसी संसकार से सो जाने से, फिर दूसरे दिन भी इन संसकारों की मदन मिलती है, इसलिए रात के समय सक्ती से पुराने खाते को समाप्त कर देना चाहिए, हिसाब चुक्तू क करें तो खाता बढ़ जाता है और कर्जदार हो जाते हैं कर्ज को मर्ज कहते हैं इसी रीती से अगर सारे दिन के क्यूए कर्मों का खाता और संकल्पों का खाता भी कुछ हुआ उसको चुक्तु कर दो दूसरे दिन के लिए कुछ कर्ज की रीती न रखो नहीं तो वही मर्ज की रूप में बुद्धी को कमजोर कर देता है रोज अपना हिसाब चुक्तु कर नया दिन नई स्मिर्ती रहे ऐसे जब अपने कर्मों और संकल्पों का खाता के लिए रखेंगे तब संपून वा सपलत समूर्थ बन जाएंगे अगर अपना ही हिसाब चुक्तु नहीं कर सकते हो तो दूसरों के कर्म बंधन वा दूसरों के इसाब किताब को कैसे चुक्तु करा सकेंगे इसलिए रोज रात को अपना रजिस्टर साफ होना चाहिए जो हुआ वह है योग की अगनी से बस्म करो ज याद की सकती, बिल पावर और कंट्रोलिंग पावर से अपने रजिस्टर को रोज साप करना चाहिए, जमा ना हो, एक दिन के लिए उए बेर्थ संकर्प बेर्थ कर्म की लकीरें, दूसरे दिन भी ना रहें, अर्थार्थ करजा नहीं रहना चाहिए, बीती सो बीती, वीडियो में सुनेंगे आलश्य, अलवेलेपन और अभग्याएं, अगला वीडियो प्राप्त करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, और प्ले लिस्ट में जाकर आप और भी वीडियो देख सकते हैं, अच्छा, ओम सान्ती